Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
Welcome back, हाजिर है एक नया वीडियो लेकर। स्टडी ऑफ share market की सीरीज़ का यह बेहतरीन वीडियो आज एक बेहतरीन फीचर को डेडिकेटेड है। फीचर का नाम है GTT, मतलब गुड टिल ट्रिगर्ड। क्या है, कैसे वर्क करता है, कैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। अ, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले पहले तो लास्ट एक कमेंट देख लेते हैं हमारे लास्ट वीडियो का, अ, जिसके तहत या तो आपके क्वेश्चन देखे जाते हैं या तो फिर आपके सुझाव सुने जाते हैं। अ, सुझाव कह सकते हैं, नीलेश नायक जी कहते हैं कि इन्हें क्रिप्टो करेंसी और पोर्टफोलियो पर जो है वो वीडियो चाहिए या जानना है इसके बारे में, तो डेफिनेटली बहुत जल्दी ही उसको लेकर आएंगे हम। इस फीचर को बहुत ज़्यादा ज़रूरी मान रहे हैं, मानकर चल रहे हैं, क्योंकि अभी मार्केट में वॉलेटिलिटी इतनी चल रही है कि ये फीचर आपके बहुत ही you know पसंदीदा स्टॉक्स को लेने या बेचने के लिए बहुत ज़्यादा काम आने वा-, आने वाला है। तो ऑब्वियसली आप जान गए होंगे कि GTT क्या है। लेकिन अगर आप टेक्नोलॉजी से रिलेटेड किसी भी प्रकार की जानकारियाँ कंटिन्यूसली जानना चाहते हैं और आपको अ, मतलब कोई माध्यम नहीं दूसरा जानने के लिए वीडियोस के अलावा, और आपको you know ऐसा होता है कई बार कि इंस्टेंट क्वेश्चन होते हैं जिसके इंस्टेंट आंसर चाहिए होते हैं, तो उनके लिए हमारे पास डेडिकेटेड ग्रुप्स है आप लोगों के लिए। WhatsApp इवन टेलीग्राम पर भी about page में जाइए, टेलीग्राम पर अगर आपको जुड़ना है तो टेलीग्राम सेलेक्ट कीजिए, या फिर WhatsApp ग्रुप के लिए भी आपके लिए जो है वो लिंक दी हुई है फॉर्म, गूगल फॉर्म की, यहाँ पर फॉर्म भरिए, रूल नंबर चौदह लिखिए और जुड़ जाइए ग्रुप में। फीमेल्स के लिए अलग से डेडिकेटेड ग्रुप है, तो स्वागत है आप सभी का। फ़िलहाल हम इस वीडियो की जो है वो शुरुआत करेंगे। <clears throat> सॉरी, GTT यानी कि गुड टिल ट्रिगर्ड वाले विकल्प को देखने के लिए आज हम एंजल ब्रोकिंग एप्लीकेशन का जो है वो यूज़ करेंगे। Angel Broking is known as Angel One, है ना, तो एंजल वन के नाम से भी जाना जाता है। तो हम एंजल वन का ये जो एप्लीकेशन है वो खोल कर बैठे हुए हैं, है ना, तो हम गुड टिल ट्रिगर्ड देख लेते हैं। अ, सबसे पहले नेविगेट अप बटन जो कि लेफ्ट में ऊपर की ओर है ना, जहाँ पर जनरली हम टाइम वगैरह देखते हैं, अ, यहाँ पर आपको नेविगेट अप बटन जस्ट उससे नीचे मिल जाता है।
News. Navigate up. Button.
इस पर डबल टैप करूँगा मैं। अब यहाँ पर हम ढूंढेंगे ना trade.
Capital J. Mutual funds. Investment opportunities. Advisory. F. Option simplified. Insta trade. X. Trade. F.
Do not confuse insta trade and trade, these are two different options. ये बता चुका हूँ मैं अपने एंजल ब्रोकिंग के रिव्यू वाले वीडियो में, जानना है आप देख सकते हैं। playlist बन चुकी है, दस वीडियोस इसमें ऐड हो चुके हैं ऑलरेडी, ये ग्यारहवां वीडियो होगा, तो आप बिल्कुल मिस ना कीजिए अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो। ट्रेड वाला ये जो विकल्प है इस पर हम यहाँ पर डबल टैप करेंगे।
Showing items 4 to 33 of 42.
Double tap किया है,
Capital C. Limits. Disabled.
यहाँ से हम राइट स्वाइप कर रहे हैं, ये लिमिट्स वाला option,
Capital H. IPO. Disabled.
IPO वाला option,
Capital O. Stock SIP. Disabled.
stock SIP means S I P,
Capital K. Stock SIP order book. Disabled.
ये उसकी ऑर्डर बुक, कौन कौन से स्टॉक्स में आपने सिप किया, मतलब एस आई पी कर रखा है, है ना, कितने पे बाय सेल किया था।
Margin calculator. Disabled.
Margin calculator,
GTT orders. Disabled.
G T T orders, इसमें हम जाते हैं।
Watch list.
ये डबल टैप किया था हमने और यहाँ पर हम आ गए हैं। अब मैं ना middle of the screen finger रखूँगा।
GTT orders. List. Out of. Navigate up. Button. How it works. Dotla 585 point. How it works. Out of list.
ये पहला विकल्प है how it works, है ना। GTT ऑर्डर क्या होता है, अब इसको हम समझ लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है जो भी ट्रेड करते हैं उनके लिए, सम इनफैक्ट उन लोगों के लिए ज़्यादा you know important हो सकता है जो निवेशक है। आपको रोज़ रोज़ नहीं देखना है ना कि आपने निवेश किया है वो स्टॉक परफॉर्म कैसा कर रहा है। आपको तो क्या चाहिए कि जिस दिन आपका भाव आ जाए, जिस दिन आपको ऐसा लगे कि मुझे इस इस दाम पर बेचना है, वो आ जाए, वो ऑटोमेटिकली बिक जाए। या आप चाहते हैं कि यार ये फला फला सा जो स्टॉक है ये सुबह सुबह किसी भी दिन सुबह जो है वो आ, इस इस दाम पर आ जाता है और आप जो है वो देख ही नहीं पाते कि इस दाम पर कब आ गया और आपको चाहिए, है ना। तो ऐसे केस में क्या, तो जनरली क्या होता है कि आप नौ बजे से नौ बज के सात मिनट तक सुबह सुबह अगर आपको उसी दिन के लिए अगर आपको कुछ खरीदना है तो आप ऐसे ही खरीद पाते हैं। लेकिन उसका क्या है कि भाई अगर आज कोई स्टॉक तीन सौ रुपये पे चल रहा है, ट्रेड कर रहा है और आपको उसको तीन दो सौ सत्तर पे ख़रीदना है, ये ज़रूरी तो नहीं कि आपके लिए वो दस परसेंट गिर जाए आज ही। तो कभी तो ऐसा होगा कि दस परसेंट गिर जाएगा और आपकी कंडीशन यही है कि जब ये दस परसेंट गिर जाएगा यानी कि दो सौ सत्तर पर आ जाएगा, आप उसको तभी खरीदोगे। तो यही है G T T, good till triggered.
है ना। ये आपको अलाउ करता है कि आप जो है वो मार्केट आवर्स के बाद भी आप अपने ऑर्डर जो place कर दें और आपके ऑर्डर place करने के एक वर्ष तक यह जो है वो वैलिड रहता है। आप जो है वो इजीली आपकी सुविधा अनुसार जो है वो कुछ भी इसमें दाम फीड कर सकते हैं कि आपको किस दाम पर सेल करना है या फिर किस दाम पर बाय करना है। ऑब्वियसली सेल आप डिलीवरी में से ही करेंगे, है ना। पहले से मतलब इंट्राडे में जैसे हम शॉर्ट शॉर्ट करते हैं या सेल करते हैं, फ्यूचर जैसे सेल करते हैं, ऐसे सेल नहीं करना है इसको। इसको आपको ना <clears throat> सॉरी ऐसे ही सेल करना है, मतलब पोर्टफोलियो से। तो आज हम पोर्टफोलियो को भी मतलब इसी के साथ ही देख लेंगे आज, पोर्टफोलियो से भी कैसे स्टॉक्स जो बेचते हैं। ऑलमोस्ट एक जैसा ही फंडा है। तो पहले GTT हम यहाँ से क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर ऑलरेडी ना एक GTT मैंने सेट कर रखा है।
Dodla 585.75 NSE sell plus 2.70 plus 0.46 percent. Product type delivery quantity 15 trigger price 655.00 enlist.
ये डोडला डेयरी करके एक स्टॉक मैंने रख रखा है। इसको ना मुझे 655 पे ही बेचना है, है ना। तो कभी भी किसी भी दिन एक्सीडेंटली ये अगर पहुंच जाए तो वो ऑटोमेटिकली बिक जाएगा। ये हो सकता है कि उस दिन मैं जो है वो मोबाइल अपना खोलूँ ही ना पूरे दिन किसी कारण से, या मुझे एंजल वन जो है खोलने का मौका ही ना मिले, तो ये ऑटोमेटिकली बिक जाएगा, है ना। अब इसको हम नया GTT क्रिएट कैसे करना है ये देख लेते हैं। अच्छा, एक बार मैं आपको बता दूं इसमें जो है वो ऑप्शंस अगर आपने ऑर्डर place कर दिया है तो क्या क्या आते हैं, पहले इसको हम देख लेंगे, कोई बात नहीं है। डोडला डेयरी पे हम डबल टैप करते हैं, डबल टैप कर दिया है।
GTT order details. Dodla 585.75 NSE sell plus 2.70 plus 0.46 percent. Order status GTT created. Quantity 15. Trigger price 655.00. Order price 654.55. Product type delivery. Order type limit created on October 21st, 2021. 180850 expires on October 21st, 2022. 180850. Last updated October 21st, 2021. 180850. List out of list.
तो ये सारी की सारी जानकारी इसने एक बार में जो है वो दे दी है। आ, कितने पर जो आ, मतलब कितने पर जो सेलिंग प्राइस मैंने रखी है, ट्रिगर्ड प्राइस क्या रखा है, ये दोनों बता देता हूँ मैं आपको क्या होता है। सेलिंग प्राइस जो है वो ट्रिगर्ड प्राइस से नीचे आपको रखना होता है। आ, जब भी मतलब आपका ऑर्डर मतलब बेचने के लिए जब रेडी होता है तो सबसे पहले एक्सचेंज के पास जाएगा।
जैसे ही जैसे मतलब फाइव फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव पर जैसे ही पहुँच जाएगा, जो कि हमारा सेलिंग प्राइस है, वो एक्टिव हो जाएगा। और या तो फाइव फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव अगर कोई बंदा है सेल मतलब लेने के लिए तो यहाँ पर ये बिक जाएगा, या तो फिर फाइव फिफ्टी फाइव पे exactly sorry sorry six fifty five six fifty four point five slash six fifty five तो यहाँ पर जो है वो एग्जैक्टली बिक सकता है, यानी five fifty six fifty four point five से सिक्स फिफ्टी फाइव के बीच में कहीं भी बिक सकता है। अब यहाँ से स्वाइप करके देखते हैं क्या क्या और विकल्प है।
Back icon. Button.
Sorry back
Cancel.
Cancel हम यहाँ से इसको कैंसिल कर सकते हैं
Modify.
मॉडिफाई कर सकते हैं। मतलब अगर हमें ऐसा लगे कि यार ये ना सिक्स फिफ्टी फाइव तो जा ही नहीं सकता, है ना, मुझे तो बस जल्दी से किसी भी दिन जो है वो इतने इतने दाम पर बेच बेचना है और निकल जाना है बस, तो हम यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। एक बार मॉडिफाई करके बता देते हैं आपको।
Angel broken on top. Screen recorder on. Trigger price. 655.00. Edit box.
ये हमारा ट्रिगर प्राइस था,
Price percentage. 11.82%. Edit box. Disabled.
यानी कि मैंने अपने दाम से लगभग ग्यारह दशमलव आठ दो परसेंट ऊपर जो रख रखा है। मैं इतना परसेंटेज लेकर ही जो है वो एग्जिट कर जाऊंगा।
Product to pain point. Limit price. 654.55. Edit box.
हाँ, six hundred and fifty four point five five ये मैंने जो वो सेलिंग प्राइस रखा था, ये लिमिट प्राइस है, है ना।
Product type. Checked. Delivery. Radio button. 102. And list. Two items.
ये डिलीवरी में था, जैसा कि आप देख पा रहे हैं।
Not checked. Margin. Radio button. 202.
Margin,
Not checked. Tick box. Out of list. Terms. GTT refreshing. Button. Terms and not checked. Tick box.
ये टर्म्स एंड कंडीशन है, इसको हमें जो है वो चेक करना होता है।
Terms and GTT refreshing. Button. Modify GTT.
ये यहाँ से मॉडिफाई कर देंगे, है ना। तो हमने किसी प्रकार का चेंज तो किया नहीं है। अगर आप चाहे तो अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। होप ये वाला आप समझ गए होंगे। अगर आप किसी प्रकार की डिफ़िकल्टी फेस करते हैं तो we are here to help you, please comment करें, हम आपको हेल्प करने के लिए तैयार हैं। यहाँ से बैक कर लेते हैं,
Back. Button. GTT orders. Dot dot dot. Back icon. Button. Not checked. Buy. Radio button. 102. And list. 2 I. Back. GTT order details. Back icon. Button. Cancel. Modify. Back.
यहाँ से हम बैक कर रहे हैं,
ETT orders. Navigate up. Button. How it works.
हम बाहर आ गए हैं।
Dotla 508. Create new GTT out of list.
ये यहाँ से नया GTT क्रिएट करेंगे, है ना। यहाँ से पहले तो आपको बाय के लिए ऑर्डर लगा के दे, दिखा देंगे।
Angel broking. Search. Recent searches.
ये जो है वो आपके सामने सर्च बॉक्स खुल रहा है।
List. Navigate up. Search for symbol. Voice dot text. Search for symbol EG. Rel. Edit box.
यहाँ पर जो है आप कंपनी का नाम सर्च कर सकते हैं विथ कोड, चाहे तो कोड से करें या तो कंपनी का नाम।
Voice dot text. Button.
अगर आप चाहे तो यहाँ से वॉइस सर्च भी कर सकते हैं, आ, है ना। तो इसके कुछ ऑलरेडी मैं सर्च कर चुका हूँ ना, तो वो रिजल्ट इधर है
Delta Corp. And list.
Delta Corp करके। आ, मैं इसको बाय करना चाहूँगा, देखते हैं अभी ये कहाँ ट्रेड कर रहा है। इस पर डबल टैप करेंगे,
Angel broking on top. Screen recorder on bottom. 0%. Progress bar. Out of list. Angel broking. Search. Delta Corp. NSE derivatives. November 25th. Delta Corp. Delta Corp. NSE. Hash C. Delta Corp. NSE. And list.
ये कैश में मुझे ऑर्डर लगाना है, इस पर डबल टैप कर रहा हूँ,
Angel 1. 1. Edit box. Out of list.
ये खुल गया है, है ना। आ, इसकी स्टार्टिंग से क्या क्या विकल्प है मैं आपको दिखा दूँ।
1. NSE 2. Not check. Slash. Logout.
ये क्या है ना, सीधे
GTT orders. Delta Corp. Delta Corporation Limited. Back icon. Button. Checked. Buy. Radio button. 1 of 2. And list. 2 items.
पहले तो हमें इसको बाय करना है, okay,
Not checked. Sell. Radio button. 2 of 2.
sell नहीं करना है, ये हमारे पास है ही नहीं।
NSE 282.10. Out of list.
NSE पे टू एटी टू पर ये
Checked. Tick box.
ट्रेड कर रहा है और यही सिलेक्टेड है,
BSE 282.15.
है ना। दो सौ बयासी रुपये दस पैसे पे एनएससी पे ट्रेड कर रहा है और दो सौ बयासी रुपये पंद्रह पैसे पे बीएसई पे ट्रेड कर रहा है। आ, पहले ही मैं आपको बता दूं कि आज जो है वो जिस समय मैं बना रहा हूँ ये वीडियो, तो आज मार्केट क्लोज है, ओके, और साथ ही साथ में आ, आज हॉलीडे भी है।
Not checked. Tick box.
तो हमने एनएससी जो है सिलेक्ट कर रखा था, बीएसई not checked है, ओके।
Quantity. 1. Edit box.
क्वांटिटी, यहाँ पे क्वांटिटी लिखी हुई है, आ, एक ही क्वांटिटी दी हुई है इसने बाय डिफ़ॉल्ट, तो हम इसमें ऐड करते हैं। ऑब्वियसली हम एक ही स्टॉक क्या करेंगे ना, तो
1. End of field.
हम यहाँ पर जो है मॉडिफाई कर रहे हैं क्वांटिटी।
3. Button. 6. But 6.
सिक्सटीन क्वांटिटीज़ हमने कर दी है,
GT 2. GTT orders. Delta Curve. Not checked. Checked. Quantity. 16. Edit box.
सिक्सटी सिक्सटीन क्वांटिटी है।
Trigger price.
फिर से एक बार राइट स्वाइप कर रहे हैं।
253.89. Edit box. Price percent. Minus 10.00%. 253.89. Edit box.
ये इसने ना आपका ट्रिगर्ड प्राइस जो अपनी तरफ से जो लिख दिया है, <clears throat> सॉरी 253.89, ये हमेशा 0.05 के मल्टीपल पर जो है वो आ, कोई भी अमाउंट एक्सेप्ट करता है, लेकिन अपनी तरफ से कुछ भी लिख देता है। इसके लिए तो सब कुछ ठीक है, है ना। लेकिन हमसे ना ये हमेशा 0.05 के मल्टीपल पर ही लिखवाएगा, लाइक नाइन्टी पैसे और 95 पैसे, 75 पैसे, है ना। ये 89 या 86 या 84 ऐसे नहीं लिखने देता है, लेकिन इसने लिख रखा है खुद ही। बाय द वे हम इसको यहाँ से मॉडिफाई करेंगे, है ना। तो हमें कितने पर ख़रीदना है, ये हमारी नीड है वो तो।
Trigger price. 253.89. Edit box. 253.89.
मेरा पर्सनली ऐसा मानना है कि 253 पे तो इतनी जल्दी आने वाला है नहीं और मुझे ही चाहिए,
Stop. 15. Stop. 3. Button.
तो मैं अपने हिसाब से जो अपनी कंडीशन पे ही लूँगा, कोई बात नहीं।
2. 5. 8. Button. 9. Button. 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 9 deleted. 8 deleted.
8 9 मैंने डिलीट कर दिया है, full Stop भी डिलीट कर दिया है, 3 भी कर दिया, 5, और अब मुझे कितने पे ख़रीदना है,
Full stop deleted. 3 deleted. 5 deleted. 7. Button. 7. Create GTT. 2. Button. 3. Button. 3.
Okay 273 पे मुझे ख़रीदना है,
GTT orders. Delta Corp. Delta Corporate. Checked. Buy. NSE. Checked. T- BSE. 16. Edit box. Trigger price.
16 quantity
273. Edit box.
273। Okay, अब ये परसेंटेज में कितना है नीचे उसके करंट प्राइस से, देखिए नीचे हम राइट स्वाइप करेंगे,
Price percentage. Minus 3.23%. Edit box. Disabled.
Minus three point two three है ना, मतलब अपने इस प्राइस से तीन दशमलव दो तीन परसेंट जब नीचे होगा, माइनस में होगा और इस दाम पे आ जाएगा तो ये बाय हो, हो जाना चाहिए।
Product to pain point. But. Limit price. 282.10. Edit box.
Exactly two eighty two point one पर जो है वो आ, क्योंकि बंद हुआ था तो यहाँ पर वही वाला प्राइस लिमिट प्राइस में लिया गया है, तो इसको हम यहाँ से मॉडिफाई करने वाले हैं।
0. 1. 1. 0. End of 16 minutes. Stop. 2. Button. 5. Button. 8. Button. Button. 0. Button. 0 deleted. 1 deleted. Full stop. Del- 2 deleted. 8 deleted.
तो यहाँ पर ना मैं two seventy three
7. Button. 7. G. Create GTT. 2. Button. 3. Button. 3. 5. 8. Button. Button. Full stop.
Point
2. Button. 5. But. 5.
Five ये लगा दिया two seventy three point five.
रीज़न ये कि ये जब भी मार्केट में मतलब बाय करने के लिए या सेल करने के लिए जब भी आएगा ये ऑर्डर तो सबसे पहले एक्सचेंज में एक्टिव हो जाएगा। जैसे 273.5 पर आ जाता है, एक्सचेंज में एक्टिव हो जाएगा। या तो 273.5 पर अगर कोई बेचने के लिए अवेलेबल है तो ये ले लेगा, या तो फिर 273 ओके, ये ट्रिगर्ड प्राइस है, यहाँ पर लेगा ही लेगा अगर आएगा तो।
GTT orders. Delta Corp. Delta Corporation. Not checked. BSE. 16. Edit. 273. Edit box.
Sorry,
Price per minus 3.23 percent. Product to pay. Limit price. 273. 273.5. Product type. Checked. Delivery. Radio button. 102. In list.
Delivery में लेके जा रहे हैं।
Two items. Not checked. Margin. Rate. Not checked. Tick box. Out of list.
ये वाला जो चेक बॉक्स है तीसरा वाला, ये है टर्म्स एंड कंडीशन का, तो इसको हमें चेक करना है।
Checked. Terms and conditions. GTT refreshing. Button. Applicable charges.
यहाँ पर चार्जेस बताएंगे कि जैसे ही आ, मतलब आपका ऑर्डर प्लेस हो जाता है उसके बाद आ, किस प्रकार के जो है वो आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे।
Create GTT.
चार्जेस वही नॉमिनल वही वाले हैं जो आ, मतलब नॉर्मल ऑर्डर में होते हैं, वही वाले चार्जेस है। यहाँ से क्रिएट जी जी टी टी हो जाएगा। <clears throat> सॉरी,
GTT orders. Delta Corp. Delta Corporation Limited. List. I agree and accept the approx. Required margin. 4,376.00. Available margin.
इतना मुझे मार्जिन लगने वाला है, ठीक है। बीच में जब आप जी टी टी में आते हैं तो लेफ़्ट में सबसे पहले यही वाले ऑप्शंस होते हैं, लेकिन ये आपको ना यहाँ पर लेकर आ जाता है सीधे एडिट बॉक्स में।
5. Button. 8. Button. Applicable charges. 1. Button. Create GTT.
तो क्रिएट जी टी टी पे हम डबल टैप करेंगे।
GTT created. Angel 1.
Congratulations, G T T आपका क्रिएट हो चुका है।
A J Sav. KIRE 1020.
तो अब अब हम क्या करें, दो जी टी टी तो हो ही गए, क्या हम तीसरा सेल वाला भी देख लें? ओके, सेल वाला देख लेंगे।
Dotla. GTT orders. List. Out. Navigate up. Button.
<clears throat> Sorry,
GTT orders. Li- Navigate up. How it works. Delta Curve. Dotla. Dash. NSE.
तो हो गए देखिए,
Sell. Dash. Pro. Delta Curve. Dash. NSE. Buy. Dash. Product type.
एक तो ये डोडला,
Delivery. Qua- Dotla. Dash. NSE. Sell. Dash.
दूसरा ये
Product type. Delivery. Quantity. 15. Trigger price. 6. Create new GTT. Out of list.
डोडला के बाद डेल्टा कॉब। अब यहाँ से हम जो है वो सेल के लिए एक ऑर्डर देखेंगे जो हमारे पास पोर्टफोलियो में है।
Angel loading. Search. Recent searches. List. Navigate up. Search. Voice dot text. Delta. Voice. Search for symbol EG. Rel. Edit box.
ओके, तो जो हमने ख़रीदा ही नहीं उसको तो बेच ही नहीं सकते, डेल्टा कॉब को अगर वापस सेलेक्ट करें भी तो। तो अब यहाँ से हम वो स्टॉक देखते हैं जो हमारे पास ऑलरेडी पोर्टफोलियो में अवेलेबल है।
Showing English. India. Q W E R T Y.
डबल टैप किया है,
Keyboard. I. Board. E. R. R.
If. C. C. E R. Y. T. T. C. C.
I R C T C ये हमारे पास अवेलेबल है पोर्टफोलियो में।
I- IRCTC December 30th, 2020. I. IRC. L. Out of list. Voice contact. Editing. R. L. IRCTC. Enlist. IRCT. IRCT. Showing English. India. QWE. Futures. C. IRCT. IRCTC. NSE.
ये एन एस सी पे हमने, हम एन एस सी पे इसको बाय किए हुए थे और यहाँ से हम इसको डबल टैप करेंगे।
Angel 1. 1. Edit box. Out of list.
क्वांटिटी हमारे पास जो है वो टेन की क्वांटिटी थी, तो क्वांटिटी हम बाद में मॉडिफाई करते हैं, पहले ऊपर चलते हैं, देख लेते हैं।
Quantity. Not checked. Tick box. BSE.
B S E पे नहीं है, है ना, तो नॉट चेक्ड है B S E.
Checked. Tick box. NSE.
N S E पे
Not checked. Sell. Radio button. 2 of 2. Enlist. 2 items.
हमें इसको पहले सेल करना है। ओके, ये सेल ऊपर पहला वाला विकल्प बाय
Checked. Not checked. Buy. Radio button. Back icon. Button. Out of list.
है ना, तो
Not checked. BSE. Not checked. Quantity. 1. Edit box. 1. End of field. 0. Button. 0.
ये क्वांटिटी लगा दी है मैंने टेन क्वांटिटीज़, और मुझे अब कितने में बेचना है वो देखेंगे।
10. Edit box. Trigger price. 0.00. Edit box.
ट्रिगर प्राइस हम यहाँ पर अब लगाएंगे
0.00.
As per your our need.
5. Button. 8. Button. Button. 0. Button. 0 deleted. 0 deleted. Full stop delete. 0 deleted. 2. Button. 5. Button. 8. 9. 8. Button. 0. Button. 0. Percentage cannot be greater or equal to 100. 0. Percent. 10. Edit box. Quantity. 10. Trigger price. 900. Edit box. Price percentage. 100%. Edit box. Disabled.
अभी कुछ इशू चल रहा है इसमें, अभी शायद किसी भी प्रकार का मॉडिफिकेशन चल रहा है, लेकिन सिंपल सा है इसमें कि <clears throat> सॉरी अभी आप ऊपर देख पाएंगे कि इसका ना आ, मतलब प्राइस अपडेट ही नहीं किया इसने, क्योंकि अभी इसमें आ, आ, किसी प्रकार का जो है वो सर्वर एरर चल रहा है और मेंटेनेंस चल रहा होगा अभी, क्योंकि वर्किंग टाइम नहीं है तो इन्हीं दिनों ये लोग मेंटेनेंस करते हैं। आ, इसमें मैं आपको बता दूंगा और क्या-क्या करना है।
Product to pay for. Limit price. Edit box.
यहाँ पे लिमिट प्राइस लगा देंगे ऑब्वियसली। अगर 900 पे मुझे बेचना है तो एटलीस्ट नाइन एट ninety nine point nine five तक जो है वो मुझे नीचे ये प्राइस रखना पड़ेगा।
Product type.
Checked. Delivery. Radio button. One of two. And list.
ये डिलीवरी डिलीवरी में था इसलिए डिलीवरी सिलेक्टेड है।
Two items. Not checked. Not checked. Tick box. Out of list.
ये वही टर्म्स एंड कंडीशन वाला, इसको जब हम चेक करेंगे तो तो ही ये आगे बढ़ेगा।
Terms and con- applicable charges. Create GTT.
यहाँ से क्रिएट GTT करेंगे। जैसे हम क्रिएट करते हैं ना GTT, तो ये हमारे पोर्टफोलियो में चेक करेगा ये है या नहीं है। और उसके बाद ये क्या करेगा ना कि आपको लेकर जाएगा CDSL की वेबसाइट पे। आपके सारे के सारे स्टॉक्स जो है वो CDSL के पास स्टोर होते हैं, सेव होते हैं, और फिर वहाँ से जो है वो आप इनको बेच सकते हैं इसलिए। तो यहाँ वहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे जैसे आप सेल मतलब क्रिएट GTT करेंगे। पहला विकल्प तो ये होगा कि आप जो है प्रोसीड करें, अगर आपके पास ऑलरेडी पिन है तो, है ना, एक पिन हो जो है जिस CDSL के द्वारा क्रिएट किया जाता है आपके लिए, जिसको आप देंगे उसको तभी वो सेल आप आ, सेल कर पाएगा आपका स्टॉक। क्योंकि कई बार ऐसे केस हुए हैं पिछले दिनों कि कुछ अनवांटेड ब्रोकर्स ने जो है वो किसी केस में आपकी जो स्टॉक्स है वो आपकी बिना मर्ज़ी, आपकी बिना इच्छा के जो है वो बेच दिए हैं। तो इसके लिए ऐसा रूल है कि आप पिन जब देंगे, ऑब्वियसली आपका पिन आप ही के पास होगा, तो आप जब पिन देंगे तो ही CDSL जो है वो उसको बेचेगा। तो आप जब वो पिन दे देंगे देन एक OTP आएगा। OTP आने के बाद आप जो है वो कंफर्म कर देंगे और वो फिर यहाँ पर GTT क्रिएट हो जाएगा। पोर्टफोलियो भी कुछ ऐसा ही है,
Back. But.
एक बार दिखा दूँ मैं आपको।
Back. But. Back. But. My watch list. Portfolio. Tab. Equity.
ये पोर्टफोलियो खुल गया है।
Selected. Greaves Cotton minus 122 minus 2.11 percent 42 138.16 135.25 plus 1.16 percent and Hint IRCTC minus 637 IDFC First Bank minus 103 minus 3.69 percent 53 53.06 51.10
ये एक ये एक स्टॉक है IDFC first, इस पर डबल टैप करेंगे,
It first. It first. Sell.
इसको सेल करेंगे। ये पोर्टफोलियो में हम अभी हैं, मैं बता दूं आपको। ये सेल फिफ्टी क्वान्टिटी क्वान्टिटी थी,
53 edit box. Price 51.10 edit box.
है ना, ये फिफ्टी वन पॉइंट वन ओ क्योंकि इस पर क्लोज हुआ है ये स्टॉक, तो ये अभी इस यही वाला प्राइस बता रहा है। हम यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं।
Checked. Limit. Radio button. Not product type. Product to pay. Checked. Delivery. Radio button. 1 of 3 and list.
Delivery में है,
Not checked. Not checked. Not checked. Tick box. Out. Web view. I up.
Two. Four times. Zero point. No, advanced trade.
अब कहीं पे कुछ नहीं करना है, वहाँ से
Approx. Required margin. 0.00.
ज़ीरो पॉइंट ओ ओ इतना मार्जिन लगेगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास ये है, ये स्टॉक, हमें तो इसको बेचना है, ख़रीदना नहीं है।
Available margin. Refreshing. Button.
और बेचने के लिए किसी प्रकार के मार्जिन की ज़रूरत नहीं होती।
Dash. Sell.
यहाँ से सेल करेंगे।
One step verification process. M info. Button.
जैसे आप वहाँ पर क्रिएट GTT करते हैं ना, तो ये वाला विकल्प आपके पास आता है, है ना, वन स्टेप वाला।
You will be redirected to the CDSL website to verify your transaction. Use TPIN sent on SMS and email by CDSL.
Okay, ये आप समझ गए होंगे कि आपके ईमेल या एसएमएस पर TPIN भेजा गया है CDSL द्वारा, तो आप जो है वो वेरीफाई कीजिएगा उसको देकर यहाँ पर।
Proceed. Button.
अगर आपके पास है ऑलरेडी तो ये है प्रोसीड, यहाँ पर जाइए, TPIN दीजिए,
Regenerate TPIN.
रीजनरेट। अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ से आप रीजनरेट कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा इजी है। किसी प्रकार से कोई प्रॉब्लम अगर आप लोगों को फेस होती है तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी सहायता करने के लिए हमेशा अवेलेबल अवेलेबल है, तत्पर है। तो आ, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही। और GTT क्रिएट करके सेल वाला आपको दिखा नहीं सका, आ, इसकी अपनी इंटरनल प्रॉब्लम के चलते, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। लेकिन कभी भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आई तो फिर से मैं बता दूं, हम अवेलेबल है आपके लिए। फ़िलहाल के इस वीडियो में इतना ही। आ, किसी भी प्रकार के क्वेश्चन है कमेंट्स करके बताइए, किसी प्रकार के सुझाव है कमेंट्स करके बताइए, पसंद नहीं आया डिसलाइक कीजिए, क्यों नहीं आया कमेंट्स करके बताइए, क्योंकि आपके बताने पर ही हम इसमें किसी प्रकार का कोई सुधार कर सकते हैं। फ़िलहाल आपसे विदा लेंगे। जय हिंद, जय भारत।